Hi everyone, this is Deepika, welcome back. I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एक बार फिर से स्वागत है Study With Comfort में। आज के लेक्चर में हम लोग balance of power in International Relation समझने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सबको पता होगा कि International Relation में जो हमारा सिलेबस होता है उसमें कुछ टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो Balance of Power उनमें से ही एक टॉपिक है जो बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आज के इस पूरे सेशन में हम लोग Balance of Power का कॉन्सेप्ट समझेंगे, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को समझेंगे और द मोस्ट इंटरेस्टिंग थिंग ये रहने वाली है कि हम लोग करंट स्टेटस को समझेंगे कि प्रेजेंट में जैसे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और चाइना के बीच में जो चल रहा है, जिसे हम यूएस चाइना ट्रेड वॉर कह रहे हैं, इसका क्या रिलेशन है और ये कैसे लिंक्ड है Balance of Power से। तो बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट रहेगा आज के लेक्चर का, जो हम ये करंट सिनेरियो में Balance of Power को डिस्कस करेंगे। लास्ट में हम डिस्कस करेंगे कि balance of power and nuclear proliferation कैसे रिलेटेड है। देन साथ ही साथ हम ये डिस्कस करेंगे कि जो Balance of Power है उसका फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट क्या है, फ्यूचर में कैसे ये रेलेवेंट रह सकता है। तो ये, ये कुछ इंपॉर्टेंट एरियाज रहेंगे जिस पे हम बातचीत करने वाले हैं। शुरू करेंगे हम basic understanding of the Balance of Power यहाँ पर। तो लेक्चर को हम शुरू करें इससे पहले there is a brief about me guys, and मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन प्रेस करिएगा, जिससे कि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। हम लोग डेली बेसिस पे, अ, लेक्चर्स लेते हैं regarding to political science and International Relation and other GS subject. यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि चैनल की जब प्लेलिस्ट में आप जाएंगे तो आपको, अ, टॉपिक वाइज प्लेलिस्ट मिल जाएगा। यू कैन से दैट कि जैसे कि आईआर की एक सेपरेट प्लेलिस्ट है, Western Political Thought की एक सेपरेट प्लेलिस्ट है, इंडियन पॉलिटिकल थॉट, इसी तरीके से Comparative Politics हो गया आपका, Public Administration हो गया, इन सब पर हम लोगों ने कंप्लीट सेपरेट प्लेलिस्ट बना रखी है। UGC NET examination point of view से और entrance examination point of view से भी हमने बहुत सारे क्वेश्चन जो MCQ Practice Series है वो भी एक सेपरेट प्लेलिस्ट पर है। तो काफ़ी, अ, ऑर्गेनाइज्ड है और बहुत ही फ्रूटफुल हो सकती है आपके एग्जामिनेशन के लिए और आपकी जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है उनकी प्रिपरेशन के लिए। तो ओके, तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। मेरा दूसरा चैनल है चैट पोस्ट, आप इसको भी चेकआउट कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। कुछ लेक्चर्स आपको वहाँ पर भी मिल जाएंगे। आप इंस्टाग्राम में ज़रूर फॉलो करिएगा। कनेक्टेड रहने के लिए आपको कोई क्वेरी है तो आप वहाँ पर मेरे से डायरेक्टली पूछ सकते हैं। बाकी इस वीडियो के, इस लेक्चर के कमेंट बॉक्स में भी आप पूछ सकते हैं। तो शुरू करते हैं Balance of Power in International Relation. Balance of Power is complex concept होता है International Relation का। इसके हिस्टोरिकल रूट्स हैं जो यूरोप का नेशन सिस्टम डेवलप किया गया था, राइट, या ग्लोबल ऑर्डर, अ, जो डेवलप किया गया था वेस्टफेलियन ट्रीटी 1948 के द्वारा। बेसिक रूट्स आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। तो इस तरीके से आप इंट्रोडक्शन की शुरुआत कर सकते हैं। Balance of Power बेसिकली एक सिस्टम है, एक मैकेनिज्म है, एक कॉन्सेप्ट है जो बात करता है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर की अमंग द स्टेट्स।
या other actors. Okay, other actors जैसे कि नॉन स्टेट एक्टर्स। तो पूरे जो इंटरनेट जो वर्ल्ड लेवल पर पावर का डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से है, ओके, और इस डिस्ट्रीब्यूशन के इक्विलिब्रियम को कैसे मेंटेन रखना है, बैलेंस कैसे मेंटेन, मेंटेन रखना है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर का, ये बात करता है, किया जाता है Balance of Power में। ओके, अब इसका मेन एम क्या रहता है कि भाई स्टेबिलिटी मेंटेन करना है। हम जो ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर की स्टडी कर रहे हैं Balance of Power में, इसका एम क्या है भाई, स्टेबिलिटी मेंटेन करना। कोई एक सिंगल पावर या कोई एक सिंगल नेशन स्टेट इतना डोमिनेंस ना हो जाए कि वो दूसरे के लिए थ्रेट्स क्रिएट करना शुरू कर दे। ओके, तो यहाँ पर Balance of Power के द्वारा एक ऐसी मैकेनिज्म्स और सिस्टम्स डेवलप किए जाते हैं जिसके द्वारा कोई एक सिंगल कंट्री या सिंगल एक्टर पावरफुल नहीं बन पाता है। तो एक इक्विलिब्रियम बनाई जाती है जहाँ पर पावर का डिस्ट्रीब्यूशंस होते हैं और इस तरीके से पूरे इंटरनेशनल सिस्टम में हम क्या मेंटेन करते हैं, स्टेबिलिटी मेंटेन करते हैं, एक इक्विलिब्रियम मेंटेन करते हैं जिससे कि कोई एक पर्टिकुलर कंट्री हेजेमनी नहीं हो पाती है, वो पावरफुल नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि पावरफुल अगर हो जाएगा तो भाई वो तो पूरी दुनिया में अपना राज करेगा और दूसरों के लिए थ्रेट क्रिएट करेगा। ओके, तो कुछ हम अभी एग्जाम्पल्स लेंगे जिससे आपकी ये क्लैरिटी बहुत अच्छी होने वाली है। ओके, अब ये कैसे किया जाता है, तो इसके बहुत सारी छोटी-छोटी मैकेनिज्म्स एंड प्रोसेस होती हैं, जैसे कि कंट्रीज़ अलायंस बनाएँगे, कंट्रीज़ अपनी मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाएँगे, या अप जो डिप्लोमेटिक प्लेटफॉर्म्स हैं उनका इस्तेमाल करेंगे ताकि इस तरीके की चीज़ों को रोका जा सके, किसी पर्टिकुलर कंट्री को पावरफुल बनने से रोका जा सके। इंटरेस्टिंग चैप्टर, इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल आज के इस डिस्कशन का रहेगा क्वाड का फॉर्मेशन। अब जिस तरीके से चाइना इमर्ज कर रहा था तो यू, यूएस एंड पूरी दुनिया को डर है कि कहीं चाइना की हेजेमनी ना हो जाए, कहीं चाइना इतना पावरफुल ना हो जाए कि दूसरी कंट्रीज़ के लिए थ्रेट बन जाए। तो चाइना की पावर्स को रो-, म-, के, के साथ अपनी पावर को बैलेंस करने के लिए एक अलायंस फॉर्म किया गया, दैट इज़ क्वाड। तो ये अलायंस फॉर्मेशन समझ में आया किस तरीके से। इसी तरीके से मिलिट्री कैपेबिलिटीज़, अगर यूएस की मिलिट्री और यूएस के डिफेंस सिस्टम से मैच करना है तो चाइना अपनी डिफेंस को, अपनी मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ को और इंक्रीज़ करेगा। चाइना के साथ अपनी पावर को इंक्रीज़, चाइना के साथ अपनी पावर को मैच करना है तो इंडिया अपनी मिलिट्री को और स्ट्रॉन्ग बनाएगा, अपनी कैपेबिलिटीज़ बढ़ाएगा। ओके, तो ये सारी चीज़ें दिखाती हैं कि किस तरीके से इंटरनेशनल सिस्टम में जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर का इक्विलिब्रियम है उसको मेंटेन करने की कोशिश की जाती है।
तो बैलेंस ऑफ थ्योरी ये एज्यूम करके चलती है कि भाई जो स्टेट्स हैं ना उनका सेल्फ इंटरेस्ट क्या है कि भाई अपनी सिक्योरिटी, और अपनी सिक्योरिटी कैसे होगी जब कोई दूसरा देश इतना उससे ज़्यादा पावरफुल ना हो जाए। अगर वो पावरफुल हो गया तो पोटेंशियल थ्रेटनिंग होगी। एक इसका एग्जाम्पल हम देख सकते हैं इंडिया और पाकिस्तान का न्यूक्लियराइजेशन। इंडिया और पाकिस्तान और चाइना को भी, चाइना ने जब न्यूक्लियर पावर अटेन करी, एक्वायर किया, तो इंडिया को लगा कि ये तो थ्रेट हो जाएगा इस रीजन में हमारे लिए कि हमारा पड़ोसी देश के पास में न्यूक्लियर वेपन्स है, हमारे पास नहीं है। हमने अपनी नेशनल सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए अपनी न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज़ और पावर को एक्वायर किया। आप देखेंगे इसका रिजल्ट आपने देखा कि पाकिस्तान ने भी न्यूक्लियर वेपन्स कर लिया। तो किस तरीके से चीज़ें होती हैं, किस तरीके से नेशन स्टेट्स अपनी पावर या अपनी नेशनल सिक्योरिटी को ध्यान में रख के अलायंसेस बनाते हैं, मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ बढ़ाते हैं। ओके, तो ये सारे सिस्टम्स किस में आते हैं, Balance of Power में। तो आई होप को एक बेसिक इंट्रोडक्शन मिल गया होगा। अब हम इस Balance of Power में थोड़ी सी क्लैरिटी लाते हैं, हम वन बाय वन एग्जाम्पल्स के थ्रू इसे देखेंगे। ओके, तो Balance of Power हमने देखा कि मेन क्या है कि भाई रफली एक equal amount of power distributed हो, डिस्ट्रीब्यूटेड हो अमंग दी नेशन, ताकि कोई एक वन नेशन इस इतना स्ट्रांग ना बन जाए कि वो दूसरे के लिए थ्रेट क्रिएट करे या पोटेंशियल थ्रेटनिंग वाला पोजीशन पे आ जाए। क्योंकि अगर एक नेशन स्ट्रांग इतना हो जाएगा तो वो कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट करेगा या वॉर की सिचुएशन हो जाएगी, कुछ एक्सपर्ट्स का ये मानना है। ओके, तो यहाँ पर Balance of Power की हमें मीनिंग और बैकग्राउंड दोनों समझ में आ गया। एग्जाम्पल्स और थोड़ा डिटेल में लेते हैं, वो भी करंट एग्जाम्पल्स। जैसे कि हम बात कर रहे हैं ना कि कंट्रीज़ क्या करती हैं, मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ को इन्हेंस करती हैं या मिलिट्री पावर को बढ़ाती हैं, जिससे कि वो Balance of Power में इक्विलिब्रियम मेंटेन रखें। अब जैसे ये कैसे पता लगा सकते हो आप मिलिट्री पावर किसकी कितनी है, तो ये आप मेज़र कर सकते हो जैसे कि size of countries armed forces, किसी भी पर्टिकुलर कंट्री की आर्म फोर्सेस का जो डिफेंस फोर्सेस हैं उनका साइज़ कितना है, देन किस कितना अमाउंट स्पेंड किया जा रहा है डिफेंस में, जैसे हम डिफेंस बजट कहते हैं, या टेक्नोलॉजिकल सोफिस्टिकेशन क्या है मिलिट्री का, जैसे fifth generation fighter planes, missiles हो गई, या बैलिस्टिक मिसाइल्स हो गई, या इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइल्स हो गई कि पूरे कॉन्टिनेंट को कवर कर रही है। ओके, तो जिस तरीके से टेक्नोलॉजिकल सोफिस्टिकेशन है, डिफेंस बजट क्या है, आर्म्ड फोर्सेस का साइज़ क्या है, ये सारी चीज़ें कुछ पैरामीटर्स हैं जिससे कि आप मिलिट्री पावर को क्या कर सकते हो, मेज़र कर सकते हो। अब फॉर एग्जांपल यूएसए ने अपना डिफेंस बजट बढ़ा दिया, तो जो अदर कंट्रीज़ हैं उनको लगेगा कहीं ये पावरफुल ना हो जाए। अगर ये अपनी डिफेंस फोर्सेस बढ़ा रहे हैं, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट कर रहे हैं, तो क्या होगा भाई, ये जो पावर का बैलेंस है वो बिगड़ेगा, इक्विलिब्रियम बिगड़ेगा। तो यहाँ पर चाइना क्या करेगा, भाई मैं भी अपने डिफेंस का जो बजट है उसे बढ़ा देता हूँ, अपनी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट थोड़ा और इंक्रीज़ करता हूँ, ओके, डिफेंस फोर्सेस का साइज़ बढ़ा देता हूँ ताकि मैच किया जा सके इस कंट्री के साथ में और यूएस एक पोटेंशियल थ्रेट ना बने और हम इंटरनेशनल सिस्टम में इक्विलिब्रियम मेंटेन रखें। तो ये तो एग्जाम्पल हो गया मिलिट्री पावर का। आ जाते हैं डिप्लोमेसी और अलायंसेस कैसे काम करते हैं। ओके, ये सारे एग्जाम्पल्स आपको बेटर एक्सप्लेन करने के लिए है और आपकी अंडरस्टैंडिंग को क्लियर करने के लिए हैं। ओके, डिप्लोमेसी और अलायंसेस कैसे काम करते हैं Balance of Power में, तो जो नेशन स्टेट हैं वो डिप्लोमेसी को यूज़ करते हैं और अलायंसेस को यूज़ करते हैं पावर को बैलेंस करने के लिए इंटरनेशनल सिस्टम में। अब जो ये अलायंसेस का मतलब होता है कोलिशन, कोलेशन को फॉर्मेशन करना। ओके, तो forming a coalition of nations to counter a threat. एक एग्जाम्पल हमने यहाँ पर लिया क्वाड का कि किस तरीके से चाइना अपनी पावर को इमर्ज कर रहा था। चाइना जिस तरीके से इकोनॉमी उसकी इमर्ज हो रही है, एक पावरफुल नेशन के रूप में इमर्ज हो रहा है, इकोनॉमी उसकी ग्रो कर रही है, उसका टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हो रहा है, जिस तरीके से वो दुनिया भर में इकोनॉमिक एड दे रहा है और इंस्टीट्यूशंस बना रहा है, उनका मेंबर्स बन रहा है, तो आप देखोगे कहीं ना कहीं जो जिन कंट्रीज़ को लग रहा है कि फ्यूचर में चाइना एक पोटेंशियल थ्रेट हो सकता है फॉर Balance of Power के लिए। ओके, तो Balance of Power के लिए चाइना एक पोटेंशियल थ्रेट है, इसको कंसीडर करते हुए कंट्रीज क्या आई, अलायंसेस बनाया, कोलिशन बनाया आपस में। Okay, Japan, India, Australia and United State of America, इनका जो म्यूच इन्होंने एक कोलिशन बनाया, अलायंसेस बनाया for the mutual defence in the event of conflict. अगर कुछ फ्यूचर में ऐसा होता है, इंडो पैसिफिक क्षेत्र पे कुछ ऐसा कॉन्फ्लिक्ट होता है, तो ये कंट्रीज़ क्या रहेंगे, अब एक ग्रुप बनाए रखेंगे और ये म्यूचुअल डिफेंस के लिए काम करेंगे। तो आपको ये समझ में आ रहा है कि किस तरीके से अलायंसेस या कोलिशन फॉर्मेशन होते हैं for the for the protection of the equilibrium of power, ताकि Balance of Power को मेंटेन किया जा सके। गेटिंग it? तो ये क्वाड का फॉर्मेशन से समझ में आ गया। डिप्लोमेसी का इस्तेमाल किया जा सकता है यहाँ पर।
Then economic power, economic power को भी कई बार इस्तेमाल किया जाता है as a mean to achieve the balance of power. जैसे कि बहुत सारे कंट्रीज़ यूज़ करती है influence on the other countries. अब अदर कंट्रीज़ को इन्फ्लुएंस, सिंपल सी बात है, यहाँ पर इकोनॉमिक क्षेत्र पे क्या-क्या पैरामीटर्स आएंगे, trade, investment and financial aid. Aid. European countries, जिन्हें हम ओवरऑल अगर बोलें तो जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, United of State of America, other European countries, इन्होंने हमेशा से इकोनॉमिक एड दिया है दूसरी कंट्रीज़ में, जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, specially Asian countries, Latin American countries हो गई आपकी, अफ्रीकन नेशंस हो गए, वहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया है, ट्रेड किया है, फाइनेंशियल एड दिया है, ताकि उन पर, उन कंट्रीज़ पर अपना इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस को, को रख सकें और इस तरीके से वहाँ पर अपनी डिप्लोमेसी को यूज़ कर सके, पावर को यूज़ कर सके अपना इन्फ्लुएंस बनाने के लिए। उसी तरीके से प्रेजेंट में आप देखोगे इस चीज़ को काउंटर करने के लिए चाइना क्या कर रहा है, चाइना भी बहुत सारी कंट्रीज़ को इकोनॉमिक एड दे रहा है, बहुत सारी कंट्रीज़ को लोन दे रहा है, बहुत सारी कंट्रीज़ को इन्वेस्टमेंट कर रहा है, बहुत सारी कंट्रीज़ को के साथ ट्रेड कर रहा है। तो इसीलिए कह रहे हैं चाइना क्या है, इसका जो इन्फ्लुएंस है वो बढ़ रहा है, स्पेशली आसपास की कंट्रीज़ में, चाहे वो हमारे नेबर कंट्रीज़ में हो जैसे कि श्रीलंका, ओके, या बांग्लादेश में हमने देखा, या पाकिस्तान में देखो, या अफ्रीकन नेशंस में देख लो, चाइना का जो इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस है वो ग्रो कर रहा है कहीं ना कहीं। तो अब ये कहीं ना कहीं एक तरीके से एक कारण बन रहा है यूएस चाइना ट्रेड वॉर का। तो ये सारी चीज़ें दिखाती हैं कि किस तरीके से Balance of Power को प्रोटेक्ट, मेंटेन करने की कोशिश क-, की जाती है मिलिट्री पावर का यूज़ करके, डिप्लोमेसी और अलायंस का यूज़ करके और इकोनॉमिक पावर को यूज़ करके। समझ में आया ये सिनेरियो? बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं जो आप अपने एग्जाम में यूज़ कर सकते हो। Current state of balance of power का अभी तक आपको एक बैकग्राउंड क्लियर हो गया होगा कि current state of balance of power कैसे चल रहा है आज के टाइम पे, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में किस तरीके से Balance of Power का स्टेटस है। थोड़ा सा और देखते हैं इस पे। तो करंट में जो ग्लोबल Balance of Power है उसमें ये बात की जा रही कि कई सारे प्लेयर्स हैं, जैसे US, China, Russia, India, European Union, ऐसे बहुत सारे, जैसे ब्रिक्स के कंट्रीज़ हो गई, ब्राज़ील हो गया, ये सारी कंट्रीज़ क्या हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं current global balance of power के लिए। ट्रेडिशनली आप देखोगे कि जो यूएस है उसने लीडिंग रोल प्ले किया है इस Balance of Power को मेंटेन रखने में, ओके। लेकिन रिसेंट ईयर्स पे चाइना जिस तरीके से एक पावरफुल कंटेंडर या एक कॉम्पिटिटर के रूप में इमर्ज हो रहा है यूएस के अगेंस्ट में। तो जो यूएस है ना, कुछ एक्सपर्ट ऐसा आर्ग्यू कर रहे हैं, कुछ एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि वेरी सून जो जो चाइना है वो यूएस की डोमिनेंट पोजीशन जो है ग्लोबल पावर में उसको टेक ओवर कर लिया जाएगा चाइना के द्वारा। कुछ एक्सपर्ट्स का ये मानना है। एक कुछ कुछ एक्सपर्ट्स ये भी हैं जो मानते हैं कि नहीं, ऐसा पॉसिबल नहीं है, यूएस अपनी जो अपनी डोमिनेंट पोजीशन है ग्लोबल पावर में वो मेंटेन रखेगा। तो दोनों तरीके के पॉइंट ऑफ व्यू हैं यहाँ पर। कुछ लोग मानते हैं कि टेक ओवर हो जाएगा, कुछ लोग मानते हैं कि नहीं, टेक ओवर नहीं होगा इतनी आसानी से। ओके, तो दोनों पॉइंट ऑफ व्यू हैं, कभी हम लोग इस पर एक सेपरेट डिटेल डिस्कशन कर लेंगे। बाकी आप मुझे अपना ओपिनियन कमेंट करिएगा कि आप क्या मानते हैं, आपका क्या ओपिनियन है regarding to this point of view कि क्या वेरी uh, सून जो चाइना है वो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका को ओवरटेक करेगा क्या as a dominant global power, और करेगा तो क्यों करेगा, इसका मुझे एक्सप्लेनेशन भी दीजिएगा। तो इस डिस्कशन में पार्टिसिपेट ज़रूर करिएगा गाइज, अपने इंसाइट्स को ज़रूर शेयर करिएगा ताकि हम सभी का नॉलेज एनरिच हो सके। और मुझे भी आपके जो ओपिनियंस है काफ़ी अच्छे लगते हैं जब आप शेयर करते हो, तो मैं पर्सनली आपको कमेंट करूँगी उस चीज़ पे, तो प्लीज़ अपने ओपिनियन ज़रूर शेयर करिएगा इस मुद्दे को लेकर। ओके, तो यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं current state of balance of power. हमने देखा कि ट्रेडिशनली कैसे यूएस ने लीडिंग रोल प्ले किया है और प्रेजेंट में चाइना किस तरीके से इमर्ज हो रहा है। रिसेंट में आपने यूएस चाइना ट्रेड वार के बारे में काफ़ी सुना होगा, ओके, कि US China trade war is going on. ये एक बेसिकली एग्जाम्पल दिखाता है कि इकोनॉमिक पावर बैलेंसिंग कैसे की जानी है। तो जो ये ट्रेड वॉर है कहीं ना कहीं इकोनॉमिक डोमेन में चल रहा है कि भाई इकोनॉमिक पावर का जो कंट्रीज़ इस्तेमाल करती हैं दूसरे कंट्रीज़ में अपना इन्फ्लुएंस क्रिएट करने के लिए, उसको कैसे बैलेंस किया जाना है। तो यहाँ पर अंडरमाइन किया जा रहा है दूसरे के इन्फ्लुएंस को। भाई चाइना क्या कर रहा है, अदर कंट्रीज़ में के साथ ट्रेड को एक्सपैंड कर रहा है, चाइना अदर कंट्रीज़ को इकोनॉमिक एड दे रहा है, चाइना दूसरे को दूसरे कंट्रीज़ को टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र कर रहा है। तो ऐसे में करके जब trade, investment, economic aid China अपनी बढ़ाएगा अदर कंट्रीज़ में, तो स्वाभाविक सी बात है उन कंट्रीज़ में जो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का इन्फ्लुएंस कम होगा। इसका एग्जाम्पल थोड़ा सा रीजनल एरिया में समझते हैं, जैसे मान लीजिए इंडिया और इंडिया के नेबर्स। इंडिया के जो बायलेटरल रिलेशन है इसकी कंट्रीज़ के साथ काफ़ी ठीक रहे हैं एक्सेप्ट पाकिस्तान। ओके, तो जैसे कि नेपाल हो गया, श्रीलंका हो गया, देन आपका बांग्लादेश हो गया, ओके, भूटान हो गया, इनके साथ काफ़ी अच्छे रिलेशंस थे।
अब यहाँ पर आप देखोगे कि किस तरीके से चाइना इन कंट्रीज़ को पे अपनी ट्रेड को बढ़ा रहा है, इकोनॉमिक एड इनको ऑफर कर रहा है, इन्वेस्टमेंट ऑफर कर रहा है। ओके, स्पेशली श्रीलंका का केस देख लो आप कि भाई हम आपका पोर्ट डेवलप करेंगे, आपका इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे, आपके यहाँ रेलवे इंस्टॉल करेंगे, ये सारी चीज़ें। तो कहीं ना कहीं इन कंट्रीज़ में चाइना का इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है, तो यहाँ पर इंडिया का इन्फ्लुएंस कम होगा। तो इस तरीके की चीज़ें हमारे नेबर में हो रही हैं, एक यही ग्लोबल लेवल पे होता है। ओके, जैसे कि अफ्रीकन कंट्रीज़ में यूएस का काफ़ी इन्फ्लुएंस रहा है ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट को लेकर। अब अगर चाइना वहाँ पे ट्रेड और इन्वेस्टमेंट अपना बढ़ाएगा तो च-, आ, जो, अ, यूएस की जो इन्फ्लुएंस है वो कम होगी कि नहीं होगी? ओके, तो ये सारी चीज़ें चलती रहती हैं। तो यही यूएस चाइना ट्रेड वॉर है कि किस तरीके से मल्टीपल मेजर्स लिए जा रहे हैं, कुछ पनिटिव एक्शंस या टैक्टिक्स भी अपनाई जा रही हैं जिससे कि दूसरी कंट्री का इकोनॉमिक डोमेन में इन्फ्लुएंस को कम किया जा सके। मैंने आप, आपको ग्लोबल लेवल का एग्जाम्पल दिया और एक रीजनल लेवल का एग्जाम्पल दिया। नेक्स्ट है टेंशन विथ नॉर्थ कोरिया। अब नॉर्थ कोरिया कई बार कंट्रीज़ इसको एक स्ट्रैटेजिक थ्रेट के रूप पे लेती हैं, जिस तरीके से वहाँ पर न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन हो रहा है। ओके, तो एक तरीके से जो कंट्रीज़ हैं उन्हें क-, अ, जैसे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और अदर कंट्रीज़, इन्होंने स्ट्रैटेजिक अलायंस फॉर्म किया है ताकि जो नॉर्थ कोरिया की पावर है या नॉर्थ कोरिया का जो पोटेंशियल थ्रेट है उसको हम प्रिवेंट कर सकें। Next, Russian intervention in Ukraine. तो रसिया का जो यूक्रेन में इंटरवेंशन है ये भी कहीं ना कहीं Balance of Power से रिलेटेड है और ये इंटरफेरेंस दिखा रहा है कि किस तरीके से इंटरनेशनल सिस्टम में पावर पॉलिटिक्स प्ले की जाती है Balance of Power को अचीव करने के लिए, राइट। जिस तरीके से नाटो का एक्सपेंशन हो रहा है, अ, रसिया के आसपास के इलाकों में या कंट्रीज़ में, तो उसको काउंटर या रोकने के लिए रसिया ने क्या किया, अपनी पावर को दिखाया। तो किस तरीके से पावर पॉलिटिक्स चल रही है और इसमें क्या है, नुकसान किसका होता है, पर्टिकुलर उस कंट्री का, टारगेटेड कंट्री का नुकसान हो रहा है। ओके, जैसे यूक्रेन में जो क्राइसिस चल रही है, तो ये पावर पॉलिटिक्स के जो कॉन्सिक्वेंसेज यहाँ पर क्रिएट कर रही है वो काफ़ी बैड है। ओके, तो ये हो गया current state of balance of power and I hope कि अभी तक आपको बहुत सारे करंट एग्जांपल्स मिल गए होंगे to explain the balance of power, और ये भी आइडिया लग गया होगा कि current state of balance of power क्या है और कंट्रीज़ कैसे पावर पॉलिटिक्स प्ले कर रही हैं Balance of Power के रेफरेंस में। तो अगर आपको प-, आ, ये चीज़ अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसी बात पर आज के इस लेक्चर को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, कुछ भी नहीं लग रहा है, लेकिन प्लीज़ एक लाइक तो बनता है इस चीज़ पे। इतने एफर्ट्स डालने पड़ते हैं इस तरीके के एग्जांपल्स लाने के लिए, फिर उसे एक्सप्लेन करने के लिए। तो मैं आपसे हम्बल रिक्वेस्ट करूँगी, प्लीज़ सेशन को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। It's a humble request.
हिस्टोरिकल ओरिजिन देखें अगर हम, ये जो Balance of Power है, अभी तक तो हमने एग्जाम्पल, करंट स्टेटस और कॉन्सेप्ट को समझा है, थोड़ा सा बैकग्राउंड डिस्कस कर लेते हैं कि इसकी शुरुआत कहाँ से होती है। तो Balance of Power को अगर ट्रैक करो आप एकदम शुरुआत पे, तो ये तब का कॉन्सेप्ट आप इसे मान, माना जाता है एक्सपर्ट्स के द्वारा। ये जब थूसीडाइड्स के टाइम पे ग्रीक हिस्टोरियन है, उस टाइम पे एंशिएंट टाइम से इसके रूट्स जो हैं वो देखने को मिलती हैं। और एक्सपर्ट्स मानते हैं कि अगर आप historical origin of balance of power को खोज करें तो आपको ये मिलेंगी जो थूसीडाइड्स हैं इनके वर्क पर। ओके, तो इन जो एंशिएंट ग्रीस में पेलोपोनेसियन वॉर हुआ था उसमें आप देखोगे कि this is the earliest example of balance of power system, जो एथेंस, स्पार्टा इन सब के बीच में था कि जो ग्रीक सिटी स्टेट्स हैं उस पर डोमिनेंस इस्टेब्लिश करने के लिए, अपना हेजेमनी, अपनी डोमिनेंट पोजीशन बनाए रखने के लिए, तो ये आपको सबसे अर्लीस्ट एग्जाम्पल्स मिलता है Balance of Power का। देन आप देखोगे कोल्ड वॉर। जो कोल्ड वॉर था, जो जहाँ पर एक तरफ यूएसए का अलायंस था, दूसरी तरफ यूएसएसआर का अलायंस था, सोवियत यूनियन का, तो ये जो दो सुपर पावर्स थी ये किस तरीके से अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करके अपनी अपने जो जो एक तरीके से डोमिनेंस है वर्ल्ड पे उसको मेंटेन करने के लिए किस तरीके से पावर पॉलिटिक्स कर रहे थे, पावर प्ले कर रहे थे और किस तरीके से अपनी मिलिट्री को स्ट्रॉन्ग कर रहे थे, कैपेबिलिटीज़ बढ़ा रहे थे, टेक्नोलॉजिकल सुपीरियॉरिटी अचीव कर रहे थे, अलायंसेस बना रहे थे, प्रॉक्सी वॉर कर रहे थे। तो ये एक एग्जाम्पल आपको है दिखाने के लिए कि किस तरीके से Balance of Power का एग्जाम्पल है आपका ये। देन यूरोपियन यूनियन, यूरो जो यूरोपियन यूनियन है ये भी एक एग्जाम्पल है Balance of Power सिस्टम का, जिसमें जो मेंबर स्टेट्स हैं वो एग्री हुए इस बात को कि वो अपनी सवरिन पावर को सरेंडर करेंगे किसके लिए, यूरोपियन यूनियन के फॉर्मेशन के लिए, और जो डिसीजंस बनाएंगे वो कंसेंसस पर बनाएंगे, उन अगर इस प्रोसेस में उन्हें कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़े तो भी करेंगे वो। ओके, तो ये हो गया। Then India China relation, India China have long been balancing their regional power through the competitive push आप देखने को मिलेगा, जैसे न्यूक्लियर, इंडिया और पाक, यहाँ पे चाइना और पाकिस्तान का भी एग्जाम्पल ले सकते हो, किस तरीके से दोनों क्या करते हैं अपने इंटरेस्ट के आधार पर अपने एरिया पे इन्फ्लुएंस क्रिएट कर रहे हैं। मान लीजिए एक प्रोजेक्ट, जैसे मान लीजिए श्रीलंका, ओके, श्रीलंका में इंडिया का काफ़ी डोमिनेंस था, ओके, हमारे नेबर कंट्रीज जैसे नेपाल, बांग्लादेश पर भी था। अभी प्रेजेंट में देखोगे चाइना अपना इन्फ्लुएंस बढ़ा रहा है, इकोनॉमिक एड देकर या इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट ऑफरमेंट ऑफर देकर। तो इस तरीके से जो इंडिया के इन्फ्लुएंस को कम करने की कोशिश कर रहा है। और इंडिया इस चीज़ को मेंटेन करने के लिए अपनी तरफ से जो भी अपॉर्चुनिटीज़ इंडिया को मिल रही, इंडिया भी कर रहा है। तो इस तरीके से किस तरीके से कंट्रीज़ क्या कर रही हैं, एक दूसरे के जो पावर है उसको बैलेंस करने की कोशिश कर रही हैं। ओके, तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो आप आ, मैंने ये इंडिया चाइना को तो ऑलरेडी कर दिया था। हिस्ट्री के कुछ एग्जाम्पल्स जैसे कि Peloponnesian war, cold war and European Union, ये भी एडिशनल एग्जाम्पल्स हो जाते हैं। अब हम स्कॉलर्स की बात करें जो Balance of Power पे काफ़ी ज़्यादा स्टडी करी है, उसको एक्सप्लेन करने, डेवलप करने पे हेल्प किया है, तो बहुत सारे स्कॉलर्स हैं। मैं यहाँ पर दो स्कॉलर्स के बारे में बात करूँगी, हॉन्स मॉर्गेनथाउ एंड केनेथ वॉल्ज के बारे में। हंस मॉर्गेनथाउ कहते हैं, हंस मॉर्गेनथाउ आपको पता है कि जो रियलिस्ट स्कूल ऑफ थॉट है International Relation का, उससे बिलोंग करते हैं और इनके जो सिक्स प्रिंसिपल्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कहते हैं कि International Relation क्या है, पावर पॉलिटिक्स है। ओके, और यहाँ पर ये हाईलाइट करते हैं कि जो नेचर ऑफ द स्टेट है कि भाई हमें अपने सेल्फ इंटरेस्ट, सेल्फ इंटरेस्ट में नेशनल इंटरेस्ट, सिक्योरिटी, सारी चीज़ें आ जाती हैं और उसके परस्यूट के लिए, स्पेशली परस्यूट ऑफ सिक्योरिटी के लिए किस तरीके से जो रीज़न है, जो जो कंट्रीज़ हैं वो Balance of Power की मैकेनिज्म को इस्तेमाल करते हैं to maintain the stability and prevent the emergence of a dominant hegemon. Okay, Kenneth Waltz वहीं पर कहते हैं कि जो इंटरनेशनल सिस्टम है ये इसमें अनार्की है, मतलब एब्सेंस ऑफ ग्लोबल गवर्नमेंट है। अनार्की का मतलब ये है जो शेप करता है स्टेट के बिहेवियर को। तो अब जब अनार्की है, कोई ग्लोबल गवर्नमेंट नहीं है, तो जो नेशन स्टेट है उनको भाई सेल्फ हेल्प सिस्टम है यहाँ पर, मतलब अपनी सुरक्षा खुद करनी है, जिम्मेदार है। अब यही स्टेट के बिहेवियर को इन्फ्लुएंस कर रहा है, तो स्टेट क्या करेंगे, अलायंसेस बनाएंगे, देखेंगे कि कोई पर्टिकुलर कंट्री या एक पर्टिकुलर नेशन स्टेट तो पावरफुल नहीं हो रहा है, अगर हो रहा है तो उस पावर को कैसे बैलेंस किया जाना है। तो ये स्कॉलर्स ने काफ़ी ह्यूज या सिग्निफिकेंट कॉन्ट्रीब्यूशन दिया है इसको डेवलप करने के लिए। अगर हम एनालिसिस करें effectiveness of in preventing the war, अब इसमें दो सेक्शन ऑफ द पीपल्स मिलेंगे, मतलब दो ओपिनियन मिलेंगे regarding to balance of power. अगर हम इसे वॉर के साथ कनेक्ट करके देखें तो ये अभी भी एक इशू ऑफ डिबेट है अमंग दी स्कॉलर कि जो Balance of Power है ये वॉर के साथ कैसे कनेक्टेड है या लिंक है, क्या ये वॉर को रोक रहा है या रोक रहा है तो कितना इफेक्टिव है रोकने में। तो एक पहला ग्रुप है जो कहता है कि इट प्रिवेंट्स वॉर, जो इस बात को सपोर्ट करते हैं कि ये वॉर को रोकता है या प्रिवेंट करता है। उनका आर्गुमेंट क्या रहता है कि भाई कंट्रीज़ को पता है कि अगर वो वॉर में एंटर करेंगे तो जो दूसरी अपोजिट ग्रुप है या अलायंसेस है वो स्ट्रॉन्ग एक्शन लेगा उसके खिलाफ या एग्रेसिव एक्शन लेगा। या आप एग्जांपल लेते हैं चाइना और यूएसए का। ओके, अगर मान लीजिए United State of America China पे अटैक करे, वॉर करे, तो यूएसए को पता है कि चाइना एग्रेसिवली अटैक करेगा यूएसए पे। ओके, इसके बाद आप या तो चाइना अटैक करे तो चाइना को पता है कि यूएसए एग्रेसिवली अटैक करेगा। तो इस तरीके से जो Balance of Power का कॉन्सेप्ट है ये वॉर को रोकती है, क्योंकि लोगों को ये पता है कि अगर हमने इनिशिएट किया वॉर तो हमारे ऊपर काउंटर अटैक होगा, वो भी एग्रेसिवली। कुछ दूसरा सेक्शन है जो कहते हैं कि ये वॉर को बढ़ाता है ना कि रोकता है। कैसे? उनका लॉजिक ये है कि भाई अगर ये Balance of Power की मैकेनिज्म से जिस तरीके से कॉम्पिटिंग ब्लॉक्स बनते हैं, कॉम्पिटिटर्स अपनी पावर्स को बढ़ाते रहते हैं, ये कॉन्फ्लिक्ट को बढ़ाता है। ओके, अब इस तरीके से जब जैसे दुनिया में क्या होगा, एक ग्रुप ने अपने मिलिट्री का साइज़ बढ़ा लिया, अपने वेपन्स को और मॉडर्नाइज कर लिया, वहीं पर जो अपोजिट सेक्शन, वो जो ग्रुप ऑफ पीपल है वो कहेगा मैं भी अपनी पावर को बढ़ाऊंगा, अपनी मिलिट्री साइज़ बढ़ाऊंगा, अपनी अपने जो वेपन्स हैं उनको एडवांस करूंगा। तो इससे क्या होगा, ओवरऑल जो इंटरनेशनल सिस्टम है उसमें इनस्टेबिलिटी आ जाएगी, और इनस्टेबिलिटी रहेगी तो कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट होगा। तो ये दो ग्रुप हैं। अब मैंने आपसे ऑलरेडी पूछ लिया है ये क्वेश्चन इसके पहले वाली स्लाइड में कि आपका ओपिनियन क्या है कि जो Balance of Power है आप क्या देखते हो उसमें कि कैसे ये ये अच्छा है या बुरा है। ओके, तो मुझे वो ज़रूर कमेंट करिएगा। I hope कि आपने अब तक कर दिया होगा और लेक्चर को लाइक भी कर दिया होगा। तो पैसिफिक अलायंस यहाँ पर देखो तो चाइना और यूएस का स्टैंड पॉइंट्स है। ओके, तो एक Balance of Power हमने ऑलरेडी देख लिया कि कैसे इस क्षेत्र में जो पैसिफिक ओशियन है या इंडो पैसिफिक एरिया है इसको लेकर कैसे एप्लीकेबल है। साउथ एशियन नेशंस में भी हमने देख लिया है न्यूक्लियराइजेशन ऑफ द एरिया कैसे हुआ, पहले चाइना ने किया, फिर इंडिया और पाकिस्तान दोनों ने किया अपनी अपनी नेशनल सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए। देन मिडिल ईस्टर्न, कुछ एक्सपर्ट कहते हैं कि जो मिडिल ईस्टर्न की मिडिल ईस्ट ईस्टर्न कंट्रीज़ की जो Balance of Power है वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है। कॉम्प्लिकेटेड क्यों है? क्योंकि एक तो वहाँ पर जो सिचुएशन है वो कॉम्प्लिकेटेड की जाती है कई सारे फैक्ट्स के द्वारा, जैसे कि डिफरेंट इश्यूज़ के बेसिस पे वहाँ पर डिवाइडेड है, रिलीजन, एथनिसिटी एंड नेशनलिस्टिक, तो वहाँ थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है ये इशू। अब potential challenge to balance of power. Balance of power में हमने सब कुछ समझ लिया है, concept, current status, historical background और ढेर सारे एग्जाम्पल्स। अब ये देखो कि Balance of Power किस में चैलेंजेस क्या आ रहे हैं, मतलब Balance of Power को अचीव करने के लिए या Balance of Power को मेंटेन करने में पोटेंशियल चैलेंजेस क्या हैं। तो सबसे पहला चैलेंज आता है ग्लोबलाइजेशन।
ग्लोबलाइजेशन क्या है? जिसमें दुनिया भर के कंट्रीज़ एक दूसरे पर इंटरडिपेंडेंट हो गए हैं, इंटरकनेक्टेड हो गए हैं। ओके, वो सभी डायमेंशंस पे है, नॉट सिर्फ इकोनॉमिक डायमेंशन में। ऐसा नहीं कि सिर्फ इकोनॉमिक एंड ट्रेड के डायमेंशन में है। ग्लोबलाइजेशन के द्वारा पीपल्स दुनिया भर में एक दूसरे से कनेक्टेड हो गए हैं। ओके, चाहे वो पॉलिटिकल डोमेन हो, चाहे वो सोशल डोमेन हो, चाहे वो चाहे वो कल्चरल डोमेन हो, चाहे वो इकोनॉमिक डोमेन हो। तो इंटरनेशनल सिस्टम या International Relation का जो नेचर है वो ग्लोबलाइजेशन के द्वारा चेंज किया गया। तो यहाँ पर Balance of Power को अचीव करना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो गया है। जिस तरीके से नॉन स्टेट एक्टर्स इमर्ज हो रहे हैं as a powerful actor, transnational corporations, global financial markets हो गई, ओके, उनमें से देखोगे कि इन्होंने क्या किया है, इनस्टेबिलिटी या Balance of Power का जो ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट या मैकेनिज्म था उसमें ये फिट नहीं हो रहे हैं। तो इस तरीके से आप देखोगे कि किस तरीके से Balance of Power को करंट में अचीव करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, क्योंकि अभी सिर्फ नेशन स्टेट नहीं रहे, अब International Relation स्टेट सेंट्रिक नहीं रहा। जब स्टेट सेंट्रिक था तो आसान था अचीव करना, बट ट्रांसनेशनल कॉरपोरेशंस आ गई। भाई किसी पर्टिकुलर कंट्री में मान लीजिए ये यूएसए है और ये चाइना है, जो यूएसए का स्टेट गवर्नमेंट है उसको लग रहा है नहीं भाई हमें Balance of Power मेंटेन करना है, चाइना को काउंटर करना है। लेकिन जो यूएसए की एमएनसीज हैं, जो कंपनीज हैं बड़ी बड़ी, उनको ट्रेड करना है चाइना के साथ में, उनको प्रॉफिट हो रहा है वहाँ से, उनकी इन्वेस्टमेंट है वहाँ पर, तो वो क्या करेंगे, प्रेशर बनाएंगे यूएस गवर्नमेंट में कि ऐसा ना करो। तो ये एक एग्जाम्पल है कि किस तरीके से तरीके से ग्लोबलाइजेशन एक चैलेंज बन सकता है। देन टेररिज्म, जो टेररिस्ट फोर्सेस हैं ना, ये भी ट्रेडिशनल रूल्स में फिट नहीं बैठते, ट्रेडिशनल रूल्स को क्या करते हैं, चैलेंज करते हैं। तो Balance of Power को अचीव करने में टेररिज्म या टेररिस्ट फोर्सेस भी बहुत बड़ा चैलेंज बन रहे हैं, क्योंकि टेररिस्ट ग्रुप क्या करते हैं, ये डिसरप्ट कर देते हैं Balance of Power को। इसके बाद से इन्वायरमेंटल डेग्रेडेशंस, क्लाइमेट चेंज और इन्वायरमेंटल डेग्रेडेशन के इश्यूज़ ने क्या किया है, कुछ कंट्रीज़ को फ्रंट लाइन में खड़ा कर दिया है। तो ऐसे में उन कंट्रीज़ ने ऑलरेडी अपनी पावर लॉस कर दी है, अपनी हेजेमनी या अपनी अपनी पावर को बनाए रखने के लिए। ओके, तो इन्वायरमेंटल जो जो डिग्रेडेशन हुआ ये भी चैलेंज बन रहा है Balance of Power को लेकर। Changing notion of the sovereignty, present में जो ट्रांसनेशनल कॉरपोरेशन, जो नॉन स्टेट एक्टर्स हैं, नॉन स्टेट एक्टर्स में मैंने बहुत डिटेल में एक प्लेलिस्ट बनाई है, एक सेपरेट लेक्चर लिया है, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा I R के, उसको जाकर ज़रूर देखना। नॉन स्टेट एक्टर्स जैसे कि एन जी ओज, एम एन सीज हो गई, आपकी सिविल सोसाइटीज़ हो गई, ओके, ये सारे भी इंटरनेशनल गवर्नेंस पे अब सिग्निफिकेंट रोल प्ले करते हैं। तो इंटरनेशनल सिस्टम में जो सवरानिटी का नोशन है वो भी कहीं ना कहीं चेंज हो रहा है, उसका नेचर चेंज हो रहा है, नॉन स्टेट एक्टर्स इमर्ज हो रहे हैं एज ए इंपॉर्टेंट एक्टर। तो अब यहाँ पर सिर्फ स्टेट थोड़ी ना है जो डिसीजन ले लेंगे Balance of Power को अचीव करने के लिए, ये भी तो कहीं ना कहीं हेल्प कर रहे हैं, चैलेंज क्रिएट कर रहे हैं, इन्फ्लुएंस कर रहे हैं बैलेंस हर एक डिसीजन को, हर एक अलायंसेस फॉर्मेशन को, तो ये चैलेंज बनकर आ रहे हैं। तो अभी आपको ये समझ में आया कि प्रेजेंट में अगर जो नेशन स्टेट हैं वो ट्रेडिशनल मैनर में Balance of Power को अचीव करने की कोशिश करें, जैसा कि कोल्ड वॉर के दौरान हो रहा था, क्या प्रेजेंट में कर सकते हैं? तो अगर कर रहे हैं तो ये इतने सारे चैलेंजेस हैं जो इसके रास्ते पे आ रहे हैं, ग्लोबलाइजेशन, टेररिज्म, इन्वायरमेंटल डेग्रेडेशंस या चेंजिंग नेचर ऑफ सॉवरेनिटी। तो ये कुछ चैलेंजेस हैं जो इसके रास्ते पे आ रहे हैं। तो अब नेक्स्ट क्या है? ओके, तो नेक्स्ट यही है, मैं इसको थोड़ा सा अभी डिटेल में डिस्कस करूँगी बाद में। हम नेक्स्ट कंटिन्यू करते हैं इस स्लाइड के साथ कि भाई अगर ये चैलेंजेस हैं तो क्या करना चाहिए कंट्रीज़ को, वे फॉरवर्ड क्या है ताकि जो Balance of Power है इसको रेलेवेंट बनाए रखा जाए। तो जो नए चैलेंज एक्सपर्ट हैं वो कह रहे हैं कि ग्लोबल सिक्योरिटी के लिए Balance of Power एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, ओके, नो डाउट। लेकिन इसमें जो नए चैलेंजेस आ रहे हैं ना, जो न्यू एक्टर्स की एंट्री हो रही है, जो नॉन स्टेट एक्टर्स हैं, न्यू चैलेंजेस रास्ते में आ रहे हैं, तो Balance of Power को अगर हमें अचीव करना है, मेंटेन करना है, तो हमें ये नए चैलेंजेस को अडॉप्ट करना होगा। नए चैलेंजेस, नए एक्टर्स को एक्नॉलेज करते हुए Balance of Power में इन्हें कैसे एकोमोडेट करना है उस चीज़ को देखना होगा। तो जो थ्योरिस्ट हैं, स्कॉलर्स हैं, उनको चाहिए कि किस तरीके से साइबर स्पेस थ्रेट को या टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट जो हो रहा है, ओके, जिस तरीके से एमएनसीज की पावर उभर रही है, इनको कैसे एकोमोडेट किया जाए, इन नए चैलेंजेस के सोल्यूशंस कैसे निकाले जाएं Balance of Power को अचीव करने के लिए, ये एक इंपॉर्टेंट मुद्दा है और इस पर काम किया जाना चाहिए। ओके, तो ये हो गया इसका वे फॉरवर्ड। अब न्यूक्लियर वेपन्स को अगर देखें बैलेंसिंग पावर में कि जो Balance of Power को अचीव करने में न्यूक्लियर वेपन्स का क्या रोल रहा है, तो इसमें भी दो टाइप, दो ओपिनियन में लोग बट जाते हैं। एक वो कहते हैं कि नहीं, Balance of Power को अचीव करने में न्यूक्लियर वेपन्स ने रोल प्ले किया है। दूसरे कहते हैं नहीं, जितना इसका फ़ायदा नहीं हुआ उससे ज़्यादा तो नुकसान हो रहा है लॉन्ग टर्म पीस के लिए। तो पहला एडवांटेज देख लेते हैं कि डिटरेंस क्रिएट हुआ है। अगर न्यूक्लियर वेपन्स है तो कंट्रीज़ एक दूसरे पे अटैक नहीं करेंगे, तो Balance of Power मेंटेन रहेगा। देन नेशनल सिक्योरिटी प्रोटेक्ट कर लेंगे कंट्रीज, टेक्निकल जो टेक्निकल सुपीरियॉरिटी है इसके द्वारा Balance of Power मेंटेन रहेगा। कुछ कहते हैं डिसएडवांटेज कैसे है, प्रोलिफरेशन हो गया न्यूक्लियर वॉर का, दुनिया भर में स्प्रेड हो गया। कॉस्ट एंड मेंटेनेंस बर्डन, जो पैसे न्यूक्लियर वेपन्स में खर्च किए गए वो किसी सोशल कार्य के लिए खर्च किए जा सकते थे, जैसे एजुकेशन, हेल्थ केयर, तो उस कंट्री का सोशल डेवलपमेंट होता। Okay, then human error and accidents, तो कुछ ऐसे अगर ह्यूमन एरर और एक्सीडेंट्स हो गए तो ये दुनिया भर के लिए खतरा है, ह्यूमैनिटी के लिए खतरा है ओवरऑल, तो ये इसके डिसएडवांटेज हैं। तो ये दोनों ओपिनियन आपको पता चल गए यहाँ पर।
तो ये था पूरा लेक्चर Balance of Power पे गाइस, एंड आई होप कि आपने उतना ही इंजॉय किया होगा जितना मुझे इस पर डिस्कशन करके मैंने इंजॉय किया। पर्टिकुलरली मुझे International Relation के टॉपिक बहुत अच्छे लगते हैं, स्पेशली सबसे इंटरेस्टिंग रहता है करंट स्टेटस, कि करंट में हम इसे कैसे लिंक कर देखते हैं या करंट में एक ऐसी चीज़ प्रैक्टिस हो रही है। तो मेरे लिए बहुत इंटरेस्टिंग था आज का ये सेशन लेना। आई होप कि आपने भी इंजॉय किया होगा, और अगर आपने इंजॉय किया है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। मैं बार-बार इसलिए कह रही हूँ गाइस क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट हैं लेक्चर्स, तो आपको लाइक, सब्सक्राइब करना, शेयर करना, कमेंट करने पे कोई कॉस्ट नहीं लग रही है। At least that is the thing जो आप मेरे लिए कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, जो हमारी ग्रोथ के लिए बहुत वैल्यूएबल है। अगर ग्रो करेंगे तभी फ्यूचर में हम लोग बेटर क्वालिटी लेक्चर्स क्रिएट कर सकते हैं आपके लिए। तो I hope you understand the value of this thing. Okay, so thanks for watching, thanks for all the love and support जो ऑलरेडी आप मुझे दे रहे हैं, and see you in the next video. Bye bye, take care, keep learning, keep exploring.